अपनी मांगो को लेकर जिले के ग्राम डाक सेवक लगातार कुक्षेतर में अनिश्चित कालिन हर्तार पर बैठे हुए हैं करमचारियों का कहना है कि सरकार ने उनसे जो वादे किये थे उन वायदों से अब सरकार मुकर रही है हरतार पर बैठे डाक करमचारियों का कहना है कि सरकार उनका साथवा वेतन मान लागू करे वरना ये अंदोलन आगे भी चारी रहेगा यो ससैवथ बैक कमिशन है उसके समधित कमिलेख चिंद्रक की एक कमेटी गटित की गी थी जो की डेट साल के लगब हो गी है वो सरकार को सुख दी गी है लेकिन अभी तक किंदर सरकार ने उसको लागू नहीं की है उसके बारे में बहुत बार हमने धर्मने परतसन यहलियां और आमर अंसन दिली में वहां किया गया लेकिन क्लंत सरकार में कोई हमारी सुख लगवाई नहीं की जिसके वज़ा से हम मजबूरान अन्नीशीत कालन अर्ठाल पर हमें सभी गरामदाक सार्भ दाक साथ बाईयों को अनिशीत कालन अर्ठाल पर जाना पड़ा हैं 24.5 18 से हम अनिच्चित अलन श्रताल से बेटे होएं और जब तक हमारी मांगे नहीं मानजाइँगी हम हिसी प्रकार अनिच्चित कालन श्रताल पर बैटे रहेंगे लेकिन फिर भी इसकी जिमेवार जो है ये केंदर सकार है बता दे कि अगामी सोववार को कुरुक्षेत्र जिले के सभी ग्राम डाग सेवक मुख्य डाग घर के सामने इकठा होका रोज परदर्शन करेंगे हिंदेक्स पेस के रिए कुरुक्षेत्र से भाद साबरी की रिपोर्ट